Hello everyone and welcome to acc Deffence Academy. तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी वीडियो है, ये है अभी के जो लेटेस्ट defencecurrentaffairs हैं, जो कि आपको SSB में और रिटन एग्जाम्स में आने के बहुत चांसेस हैं। तो इस वीडियो में मैंने वो सारे, हमने वो सारे करंट अफेयर्स इंक्लूड किए हैं आपके, जो जिनके बहुत चांसेस हैं आने के। अब यहाँ defencecurrentaffairs से ये मतलब है कि सिर्फ आपको डिफेंस से रिलेटेड तो जो है करंट अफेयर्स वो मिलेंगे, लेकिन जो डिफेंस में और जो दूसरी चीज़ें भी हो रही हैं वो भी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो अब सबसे पहले तो ये वीडियो है किस बारे में, तो ये वीडियो उन करंट अफेयर्स के बारे में जो पाकिस्तान इंडिया रिलेशन से संबंधित है। तो जो हमारा सबसे पहला यहाँ पे करंट अफेयर है, जो सबसे पहला पॉइंट है हमारा, वो है Pakistan air force trainer jet crashes in Khyber Pakhtunkhwa, one pilot killed. मतलब ये पाकिस्तान एयरफोर्स का, जैसा कि आप यहाँ पे ये इमेज में भी देख सकते हैं, एक जो ट्रेनर जेट है वो अभी खैबर पाख्तूनख्वा में क्रैश हो गया है, जिसमें जो एक पायलट है उसकी मौत भी हुई है। तो यहाँ पे अब क्या है, a PAF spokesperson said that the jet was on a training mission when it crashed near KP's Mardan district. मतलब PAF मतलब यहाँ पे क्या, पाकिस्तान एयरफोर्स, मतलब पाकिस्तान एयरफोर्स स्पोक्स पर्सन, मतलब अब जो पाकिस्तान की एयरफोर्स है उनका एक स्पोक्स पर्सन है कि मतलब अगर कुछ भी होता है अच्छा या बुरा किसी भी प्रकार का, तो एक इंसान ऐसा रहता है जो हमेशा हर साइड से अब बात करता है, हर साइड की बात रखता है। तो ऐसे ही ये पाकिस्तान एयरफोर्स के स्पोक्स पर्सन जो हैं उन्होंने ये कहे कि जो वो जेट था वो एक ट्रेनिंग मिशन में था जब ही ये क्रैश हुआ, और ये क्रैश हुआ केपी मर्दन डिस्ट्रिक्ट के पास। मतलब केपी का एक ऐसी केपी कोई जगह होगी वहां पे कोई मर्दन डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे ये क्रैश हुआ है जो प्लेन है। उसके बाद अभी एक कमिटी भी बिठाई गई है। ये जो प्लेन क्रैश हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये कितने बुरे तरीके से क्रैश हुआ है। तो ये प्लेन का क्रैश होने का कारण जानने के लिए ये कमिटी बिठाई गई है। अब एक और सेपरेट ऐसा ही कुछ इंसिडेंट हुआ था जहाँ पे एक जो पाकिस्तान एयरफोर्स का ट्रेनर एयरक्राफ्ट था वो पंजाब के पास में कहीं पे गिरा था।
वो भी एक ऐसे ही मतलब लास्ट मंथ हुआ था ये ये एक ट्रेनिंग सेशन के दौरान हुआ था। और ये एक पाकिस्तान एयरफोर्स का स्टेटमेंट आया था जिसमें ये कहा गया था कि ये जो इंसिडेंट हो ही जा मतलब ये जो एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, इनके लिए एक इंक्वायरी बिठाई गई है। ये जो भी है सब इसकी जाँच करने के लिए एक्सीडेंट्स की। हमारा अगला पॉइंट जो है वो है Pakistan Navy inducts first jet powered long range maritime patrol aircraft. अब जो पाकिस्तान नेवी है वो उसका ये पहला जेट है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पे पाकिस्तान का लोगो भी बनाइए। तो ये पाकिस्तान का पहला ऐसा jet powered long range maritime patrol aircraft है। अब जेट पावर्ड तो आप समझ गए होंगे कि इसमें इसका इंजन तेज होगा। उसके बाद मैरीटाइम मतलब मैरीटाइम मतलब ये पानी के ऊपर पेट्रोलिंग करेगा। पेट्रोलिंग करना मतलब देखभाल करना कि कोई दुश्मन तो नहीं आ रहा, सब ठीक चल रहा है कि नहीं, इस प्रकार से। उसके बाद जो पाकिस्तान नेवी है उसने अभी अभी ये जो इसका first long range maritime patrol twin engine aircraft है, ये इसने अभी अभी अपनी जो पाकिस्तान की नेवी है उसमें इंडक्ट किए हैं। ये जो एयरक्राफ्ट है इसका नाम है सी सुल्तान, मतलब जो पाकिस्तान नेवी है उसने इस एयरक्राफ्ट को नाम दिया है सी सुल्तान, जिससे कि क्या है कि इसकी जो कैपेबिलिटीज हैं उनको भी थोड़ा सपोर्ट दिया जा सके, उनको भी थोड़ा मतलब बताया जा सके कि ये मतलब किस पर्पस के लिए है, इसका मतलब पर्पस क्या है, ये इसमें क्या क्या कैपेबिलिटीज हैं, ऐसा सब के लिए इसका नाम सी सुल्तान रखा गया है। उसके बाद ये जब इंडक्ट हुआ था तो सब जगह एक इंडक्शन सेरेमनी होती है, ठीक है। तो पाकिस्तान नेवी में भी एक ऐसी इंडक्शन सेरेमनी हुई होगी जहाँ पे इसको इंडक्ट किया गया होगा, मतलब इसको जो पाकिस्तान की नेवी है वहाँ पे शामिल किया गया होगा। तो ये जो सेरेमनी थी ये पीएनएस मेहरान कराची में हुई थी, जो कि chief of naval staff admiral Mohammad Amjad Khan Niazi के द्वारा अटेंड भी की गई थी। अब Pakistan expanding its nuke arsenal, nuke arsenal मतलब न्यूक्लियर आर्सेनल, आर्सेनल मतलब कि ये जो इनका कलेक्शन है या जो भी कुछ हम इसको कह सकते हैं इस प्रकार से, तो ये अपना कलेक्शन या उन सारे हथियारों की मात्रा बढ़ा रहे हैं।
अब एक Chicago based independent non profit publication के द्वारा पाकिस्तान जो है वो अपना न्यूक्लियर आर्सेनल मतलब अपने न्यूक्लियर वेपन्स की मात्रा बढ़ाते जा रहे हैं विथ मोर वॉरहेड्स। वॉरहेड्स मतलब आप देख सकते हैं ये ये वॉरहेड्स होते हैं जो इसके सामने ये लाल कलर का लगा है ना, तो ये हम इसको वॉरहेड कहते हैं। ये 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 इतना वॉरहेड होता है, ठीक है। तो ये वॉरहेड बढ़ा रहे हैं, अपने जो डिलीवरी सिस्टम है वो भी बढ़ा रहे हैं, और इनकी जो आर्सेनल हो गई है वो धीरे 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 बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती जा रही है। अब यहाँ पे नॉन प्रॉफिट पब्लिकेशन का मतलब अगर जिन लोगों को नहीं पता तो मैं बता दूँ, नॉन प्रॉफिट पब्लिकेशन का मतलब कि इससे जो वो पब्लिकेशन है, जो वो कंपनी है, वो एकदम भी प्रॉफिट नहीं करती, या तो जो इसका जितना भी पैसा आता है वो सारी चैरिटी में या कहीं ना कहीं डोनेट कर दिया जाता है। अब ये जो सब कुछ है, ये जो हंस एम क्रिस्टेंसन है, जो कि न्यूक्लियर इंफॉर्मेशन प्रोजेक्ट एनआईपी के डायरेक्टर हैं, उनके द्वारा सब ये प्रिपेयर किया गया था। फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट एक जगह है वहां पे। और जो मैट कोर्डा है वो रिसर्च एसोसिएट हैं इस एनआईपी के लिए। एनआईपी मतलब अब क्या, एनआईपी मतलब न्यूक्लियर इंफॉर्मेशन प्रोजेक्ट, जो कि अभी पाकिस्तान में चल रहा है। ये पब्लिकेशन ये बताता है कि जो पाकिस्तान है ये धीरे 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 कुछ अगले कुछ सालों में जो अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है इसको बढ़ा रहा है और बढ़ाता ही जाएगा, बढ़ाता ही रहेगा। उसके बाद China Pakistan Taliban axis is India's cause for worry warns Chidambaram. मतलब ये जो चाइना पाकिस्तान और तालिबान की ये जो एक्सिस है ये इंडिया के लिए एक बहुत ज्यादा चिंता का कारण है, ऐसा जो चिदम्बरम है ये इन्होंने गए। तो अब इसके बारे में और थोड़ी जानकारी में जानते हैं कि जो वेटरन कांग्रेस लीडर है, मतलब ये पहले कांग्रेस लीडर थे, अभी नहीं थे, और फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर भी थे, पी चिदम्बरम, इन्होंने वेडनेसडे को मतलब बुधवार को ये कहा कि अभी हम लोग बहुत जल्दी कर रहे हैं जो यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी है उसको सेलिब्रेट करके, मतलब यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल ने कुछ एक ऐसा सेलिब्रेशन किया हुआ, तो उन्होंने ऐसा किया, कहा है कि अभी ये बहुत जल्दी है, अभी हमको ऐसे सब सेलिब्रेशन नहीं करना चाहिए। और ये जो अफगानिस्तान चाइना पाकिस्तान की एक्सेस है, हमें इस पे थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देना चाहिए।
तो जो अफ़गानिस्तान है, जो तालिबान कंट्रोल्ड अभी अफ़गानिस्तान है, वो बहुत ज़्यादा एक चिंता का कारण है। और ये अभी बहुत ज़्यादा गलती भी हो सकती है हमारी बड़ी साबित, अपने आप को इतना ज़्यादा सब सेलिब्रेट करना सब जगह। जो पी चिदम्बरम जी हैं, इन्होंने एक ट्वीट में ये भी लिखा है कि the possible axis of China, Pakistan and Taliban controlled Afghanistan is a cause for worry. कि मतलब जो पॉसिबल एक्सेस है, मतलब जो एक्सेस है चाइना की, पाकिस्तान की और जो तालिबान, मतलब जो अफ़गानिस्तान की जो तालिबान के कंट्रोल में है, तो ये हमारे लिए एक बहुत ज़्यादा चिंता का कारण है। अब जो हमारे यहाँ अगला पॉइंट है वो ये है, Gurugram man booked for raising pro Pakistan slogans, wife says he is under depression. मतलब जो ये गुरुग्राम में रहने वाला एक कोई इंसान है, उसने जो पाकिस्तान स्लोगन्स हैं उनके, उनकी बुकिंग की थी, मतलब पाकिस्तान स्लोगन्स को, नए पाकिस्तान स्लोगन्स को रेस करने के लिए या बनाने के लिए एक बुकिंग की थी। और जो उनकी वाइफ है वो ये कह रही कि वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन के अंदर है। अब ये हरियाणा पुलिस ने ट्यूसडे के अंदर, मतलब मंगलवार को एक एफआईआर फाइल की है एक इंसान के ऊपर, एक मैन के ऊपर, कि वो जो प्रो पाकिस्तान स्लोगन्स हैं उनको बोल रहा था, मतलब उनको जोर जोर से बोल रहा था अपनी बालकनी से गुरुग्राम में। और पुलिस के हिसाब से ये जो एफआईआर है ये अनवर सैयद फैजुल्ला हाशमी के ऊपर की गई है on the complaint of his neighbours, मतलब उसके जो पड़ोसी थे उनके द्वारा, क्योंकि वो इंसान अपनी बालकनी से खड़े होके जो बहुत जोर जोर से नारे लगा रहा था पाकिस्तान के ऊपर। अब top Taliban leader Anas Haqqani says Taliban won't interfere in Kashmir, clarifies Pakistan connection. मतलब जो तालिबान के टॉप लीडर हैं जो अनस हकानी है, उन्होंने ये कहा कि तालिबान जो है वो जो कश्मीर का मैटर है उस पे एकदम भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा। तो celebratory gunfire resounded across the Afghan capital on Tuesday as the Taliban took control of the airport. मतलब एक सेलिब्रेटरी गन फायर हुई थी, मतलब यहाँ पे बहुत ज्यादा गन फायर हुई थी, गोलीबारी हुई थी। और ये गोलीबारी का कारण ये था क्योंकि ट्यूसडे के दिन, मंगलवार के दिन जो तालिबान है उसने अफगानिस्तान के एयरपोर्ट में कब्जा कर लिया था, जिससे कि जो यू यूएस ट्रूप्स थे लास्ट वो भी जा नहीं पाए वापस, इन लोगों ने उनको भी जाने नहीं दिया। उसके बाद ये इन लोगों ने क्यों किए? क्योंकि ये जो 20 साल पहले एक जो युद्ध था ये अधूरा रह गया था, जिन्होंने, जिसने जो इस्लामिस्ट ग्रुप है उसको और ज़्यादा मजबूत बना दिया। जब ये 2001 में जितना मजबूत था उससे ज़्यादा इसने इसको स्ट्रांग बना दिया, इसलिए क्योंकि ये युद्ध खत्म नहीं हुआ था, या युद्ध के बाद बहुत से लोग बच गए थे। और अभी अब नई गवर्नमेंट बनाने के जो है वो सब प्लान चल रहे हैं इस समय। उसके बाद सी एन एन न्यूज़ 18 के साथ एक कन्वर्सेशन में, एक बातचीत में जो तालिबान लीडर है अनस हक्कानी, उन्होंने जो हक्कानी का नेटवर्क है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के साथ कनेक्शन है और जो उनका रिलेशनशिप है इंडिया और कश्मीर के बारे में, तो उसके बारे में उन्होंने बात भी की। Separatist leader Syed Ali Shah Gilani dies after prolonged illness. Pak lost biggest asset in Kashmir. मतलब जो सेपरेटिस्ट, ये आप जैसे यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं, ये है सेपरेटिस्ट सैयद अली शाह गिलानी, जो कि बहुत टाइम से बीमार थे और इसी के चलते उनका देहांत हो गया। और इसके कारण जो पाकिस्तान है उसने अपना सबसे ज्यादा बड़ा एसेट लूज कर दिया जो कि कश्मीर में था इनकी तरफ से। तो hardline separatist leader Syed Ali Shah, जो कि 91 साल के थे, इक्यानवे साल के थे, वो अपने श्रीनगर के रेसिडेंस में, मतलब जहाँ पे वो श्रीनगर में रहते थे, वहाँ पे वो बुधवार के दिन उनका देहांत हो गया एक सितंबर को रात में, ऐसा उनकी फैमिली के द्वारा बताया जा रहा है। और वो जो थे वो लगभग लगभग दस साल से एक मतलब बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हाउस अरेस्ट में थे, मतलब वो घर से बाहर नहीं निकल रहे थे। तो इसके कारण जो गिलानी थे उन्होंने एक ब्रीदिंग कॉम्प्लिकेशन अपने आप, अपने ही आप डेवलप कर लिया था अपने अंदर। और वेडनेसडे नाइट को साढ़े दस बजे के करीब रात में उन्होंने अपनी आखिरी सांस ली, ऐसा उनके फैमिली सोर्सेस के द्वारा पता चला है। उसके बाद ये जो At SCO meet, India is expected to talk tough on Taliban amid worries over Pakistan role in Kabul. मतलब एक एससीओ मीट होने वाली है जहाँ पे जो इंडिया है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांगली बात करने वाला है तालिबान के ऊपर और पाकिस्तान के भी ऊपर, और जो पाकिस्तान का रोल है काबुल में उसके भी ऊपर। तो जो इंडिया है, इससे ये मतलब बहुत अभी एक्सपेक्टेड है कि ये जो तालिबान है और जो पाकिस्तान है और जो जो तालिबान और पाकिस्तान का जो सपोर्ट है, जो इंसर्जेंट ग्रुप्स है मतलब जो मिलिटेंट्स हैं या ऐसे कोई ग्रुप हैं तो उसके बारे में इंडिया जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से अपनी बात को रखने वाला है। और ये बात रखी जाएगी Shanghai cooperation organisation SCO summit में, ऐसा प्रिंट के हिसाब से बताया जा रहा है। उसके बाद एक बार जो इंडिया की बात थी वो शेर मोहम्मद अब्बास के साथ भी हुई थी, जो हेड है तालिबान के पॉलिटिकल ऑफ़िस में दोहा में, लेकिन उससे कुछ बात नहीं बनी और उसके बाद ये फैसला आया। तो जो पीएम नरेंद्र मोदी जी हैं वो एक एससीओ समिट में वर्चुअल एड्रेस करने वाले हैं सबको, जो कि 16 से 17 सितंबर के बीच में होगा। और हम उस पर ये बात रखने वाले कि इंडिया में टेररिज्म को लेके ज़ीरो टॉलरेंस अभी इस समय है मतलब हम लोग एकदम भी टॉलरेट नहीं करेंगे, हम लोग एकदम भी सहेंगे नहीं अगर कुछ भी ऐसा कोई हमारे देश को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा, फिर वो चाहे कोई भी हो। उसके बाद ये जो है, ये हमारे सारे कोर्सेज हैं। अगर आपको इसमें से कोई भी कोर्सेज में एनरोल होना हो तो आप हमको ये नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो में कुछ भी नहीं समझ में आए तो आप हमें कमेंट में बताएँ, हम आपके सारे सॉल्यूशंस को सॉल्व करेंगे, सारे आंसर्स को सॉल्व करेंगे, उनका सॉल्यूशन देने की पूरी कोशिश रहेगी हमारी। और ये सारे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे एसएसबी रिटर्न और acc रिटर्न और एसएसबी की तैयारी भी यहाँ पे कराई जाती है। तो अगर किसी को एनरोल होना हो तो वो इस व्हाट्सएप नंबर पर हमें बता सकता है। Thanks for watching this video.